हर्याना से चुनाव पिचार करके लोटा था और मैंने तब आपको ये कहा था कि हर्याना में भारती जन्ता पार्टी की सांदार विजय होगी ये किवल वैसे ही नहीं कहा था प्रधान मंत्री स्रीमान नर्यंद्र मोदी जी के नेत्रत्मों में समाज के हर वर्ग के कल्यान के जो काम हो रहे हैं उसका असर हर्याना में साफ दिखाई दे रहा था लोगों के चेहरे बोल रहे थे कांग्रेस हवा में उड़ रही थी और भारती जन्ता पार्टी ने अपने कामों के आधार पर जन्ता से वोट मांगे और आज जो परिणाम आ रहे हैं कांग्रेस के जगे तीसरे इस्थान पर चली गई है भारती जन्ता पार्टी सांदार विजय की और अग्रिसर है और इन परिणामों ने यह साबीत कर दिया है कि ठोस काम को ही जन्ता आसीरवात देती है जो प्रधानमंत्री जी के नित्रत में पूरे देस में किसानों के कल्याण के लिए भी हो रहे हैं किसानों की जो काम होए पिछले दूनों आजबुत और अभुत पूर में कांग्रेस कभी नहीं किये और हर्याना में केंद्र की योजनाए बोधी जी की और राज्य सरकार ने भी जो कल्यान के काम किये उसका असर साफ नजर आ रहा था और आज परिणामों में प्रिकट हो रहा है कितनी तोड़ने की कौसिस कर ले समाच को कांग्रेस लेकिन उनके इरादे उनके मनसूबे कभी सफल नहीं होंगे देश हर्याना आज बीजेपी के मोड़ी जी के पीछे खड़ा है